नमस्कार बच्चों, मैं डिम्पल सैनी तो फिर से हाजिर हूँ आपके साथ में ऑनलाइन क्लास के साथ में। तो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं आज, देखिए ये स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा और बहुत अच्छा लग रहा होगा कि मैम पतंग लेकर आई है एक। अभी मौसम नहीं है पतंग का, अभी तो हमें पढ़ने का मौसम है। ये जो मौसम चल रहा है वो अभी सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई का मौसम चल रहा है, अन्यथा और कुछ भी नहीं करना है हमें। तो ये पतंग जो दिख रही है ये Rajasthan Board के ट्वेल्थ क्लास सामान्य हिंदी का सेकंड चैप्टर है, aalok dhanva जी द्वारा लिखा गया है पतंग नाम का जो लेसन है वो, और ये हमारे सेकंड चैप्टर का फर्स्ट लेक्चर है। तो हम आज पढ़ने जा रहे हैं aalok dhanva जी को और उनके द्वारा लिखी गई पतंग नामक कविता को, कि उन्होंने पतंग कविता के माध्यम से क्या-क्या बताने का प्रयत्न किया है। ठीक है, पतंग देखिए, देखते ही ये एक ऐसा शब्द है कि बच्चों में अजीब सा उत्साह भर देती है, अजीब सा उमंग भर देती है। तो वो जो उमंग और उत्साह है उसके साथ में aalok dhanva जी ने प्रकृति का भी मनोहारी वर्णन किया है। किस प्रकार की, जब भाद्र, जो भाद्रपद का महीना है, यानी कि श्रावण के बाद में भाद्रपद का आता है, बारिश का महीना होता है, जब वो चला जाता है उसके बाद में शरद, शरद ऋतु का आगमन होता है। तो शरद ऋतु के आगमन के साथ ही पर, जो प्रकृति का जो मनोहारी दृश्य है वो एकदम सा बदलने लग जाता है, थोड़ा खुशनुमा हो जाता है, सूरज की रोशनी में थोड़ा सा बदलाव आता है। तो वो सारी चीज़ें इन्होंने अपने इस कविता के माध्यम से हमें बताने की कोशिश की है और हम भी जानते हैं कि उन्होंने अपनी कविता में क्या लिखा है। तो सबसे पहले हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे aalok dhanva जी को, उनके जीवन परिचय को, उनके कृतित्व को, उनकी रचनाओं को, इन सभी को आज पढ़ेंगे और देखेंगे उन्होंने कितना सारा कुछ हमें प्रदान किया है, हमारे लिए एक तोहफे के रूप में रखा है यहाँ पर। तो हम पढ़ते हैं aalok dhanva जी को सबसे पहले। ये है हमारे aalok dhanva जी, देखिए ये आपको दिखाई दे रहे हैं उनकी तस्वीर। ठीक है, तो aalok dhanva जी का जन्म सन 1948 ईस्वी मुंगेर, बिहार राज्य में है, मुंगेर में हुआ था उनका जन्म। उनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं, पहली कविता उनकी थी जनता का आदमी, ठीक है, 1972 में प्रकाशित हुई, और उसके बाद भागी हुई लड़कियां, ठीक है, जो उनकी सबसे पहली कविता थी वो कौन सी थी? जनता का आदमी, जो 1972 में प्रकाशित हुई। और उसके बाद जो उन्होंने कविता लिखी वो थी भागी हुई लड़कियां, ब्रूनो की बेटियों से प्रसिद्धि पाई और दुनिया रोज बनती है, ये एकमात्र संग्रह है उनका। इस प्रकार उन्होंने उनकी जो कृतियां हैं वो यहाँ हमें दिखाई दे रही है। प्रमुख सम्मान जो उन्हें प्राप्त हुए थे वो देखिए, राहुल सम्मान मिला था उन्हें, बिहार राष्ट्रभाषा परिषद का साहित्य सम्मान मिला उन्हें, बनारसी प्रसाद भोजपुरी सम्मान मिला और पहल सम्मान मिला, पहला नहीं यहाँ पहल सम्मान आएगा।
उनके द्वारा दो पंक्तियाँ लिखी गई है, बहुत अच्छी लिखी गई है कि जहाँ नदियाँ समुद्र से मिलती है वहाँ मेरा क्या है, मैं नहीं जानता लेकिन एक दिन जाना है उधर। ठीक है कि जहाँ नदी समुद्र से मिलती है वहाँ पर मेरा कुछ नहीं है, लेकिन मैं नहीं जानता कि ये सब क्या है, क्या हो रहा है, कुदरत का क्या करिश्मा है, लेकिन मैं उधर फिर भी जाने की लालसा रखता हूँ, इच्छा रखता हूँ। तो हमने पढ़ा कि उनका जो जन्म है 1948 मुंगेर बिहार में हुआ था और उनकी रचना है, पहली जो उनकी कविता थी वो जनता का आदमी था, 1972 में प्रकाशित हुई। उसके बाद में उनकी कई रचनाएं प्रकाशित हुई है, जैसे भागी हुई लड़कियां हैं, ब्रूनो की बेटियां और दुनिया रोज बनती है, इस प्रकार से, ठीक है। और कई प्रकार के उनको यहाँ पर सम्मान भी दिए गए, यानी कि उनको पुरस्कृत भी किया गया, ठीक है। आगे चलते हैं हम, कविता के अंदर क्या है और उनके जीवन में क्या है, यह है मतलब उनके जीवन का जो कुछ सार है, आलोक धन्वा जी का जो जीवन परिचय है वो हम किस प्रकार पढ़ते हैं देखते हैं। सातवें आठवें दशक यानी कि 1970 या 1980 के दशक में कवि आलोक धन्वा ने बहुत छोटी अवस्था में अपनी गिनी चुनी कविताओं से अपार लोकप्रियता अर्जित की। यानी कि बहुत छोटी उम्र में आलोक धन्वा जी ने बहुत छोटी यानी कि कम उम्र में ही उन्होंने अपने काव्य को मतलब अपने काव्य की रचना करना प्रारंभ कर दिया। बहुत छोटी सी उम्र में ही उन्होंने उनके अंदर ये विलक्षण क्षमता आ गई कि वे काव्य रचना में प्रतिभा को दिखाने के लिए प्रेरित हो गए, ठीक है। तो देखिए बहुत कम लोग होते हैं जो ईश्वरीय प्रदान एक उपहार होता है, उस उपहार के फलस्वरूप हम ये कार्य कर सकते हैं। तो वे उनके जो लायक थे, मतलब उनके काबिल थे, वो कौन थे? आलोक धन्वा जी, ठीक है। सन उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में प्रकाशित इनकी आरंभिक कविताएं हिंदी के अनेक गंभीर काव्य प्रेमियों को जबानी याद रही है। आलोचकों का तो मानना है, आलोचक कौन होते हैं? जो किसी रचना के गुण दोषों का विश्लेषण करते हैं, उसके गुण और दोष दोनों को बताते हैं और उनके बीच का जो आ, उनके बीच में जो फर्क है वो बताते हैं। तो वो होते हैं कौन? आलोचक। आलोचकों का तो मानना है कि उनकी कविताओं ने हिंदी कवियों और कविताओं को कितना प्रभावित किया है, इसका मूल्यांकन अभी ठीक से नहीं हुआ है। यानी कि आलोचकों ने तो यह भी कह दिया है उनकी कविताओं को पढ़ने के बाद में कि कवियों और कविताओं को कितना प्रभावित किया उनकी कविताओं ने। क्यों? क्योंकि उनकी बहुत ही सुलभ सहज भाषा में लिखी गई कविता जो मन को मनोहार, मन को हरने वाली, यानी कि बहुत ही मन को भाने वाली जो कविता थी, वो उनकी कविता का विषय उन्होंने बनाया था। इतनी व्यापक ख्याति, ख्याति का मतलब होता है प्रसिद्धि, ख्याति का मतलब होता है प्रसिद्धि। इतनी व्यापक ख्याति के बावजूद या शायद उसी की वजह से बनी हुई अपेक्षाओं के दबाव के चलते, अपेक्षा यानी कि आशाएँ, आशाओं के दबाव के चलते आलोक धन्वा ने कभी थोक के भाव में लेखन नहीं किया। थोक के भाव का मतलब ये हुआ कि उन्होंने बहुत सारा लेखन नहीं किया, थोड़ा किया लेकिन गुणवर्धक किया, यानी कि जिसमें बहुत अच्छा विषय लिया है, थोड़ा किया लेकिन बहुत अच्छा किया, सर्वश्रेष्ठ किया, विलक्षण अपनी अपनी विलक्षण प्रतिभा को उन्होंने प्रदर्शित किया, इस प्रकार का उन्होंने लेखन किया। ऐसा नहीं है कि उन्होंने बहुत सारी कविताएं लिख डाली, बहुत सारे निबंध लिख डाले या बहुत सारे काव्य लिख डाले या बहुत सारे गद्य में या कहानियाँ जो भी था उन्होंने बहुत सारा लिख दिया, ऐसा नहीं था। ऐसा था कि उन्होंने जितना लिखा कम लिखा, लेकिन उन्होंने बहुत अच्छा लिखा। ठीक है, आगे चलते हैं। सन बहत्तर से लेखन आरंभ करने के बाद उनका पहला और अभी तक का एकमात्र काव्य संग्रह सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में प्रकाशित हुआ। काव्य संग्रह के अलावा वे पिछले दो दशकों से देश के विभिन्न हिस्सों में सांस्कृतिक एवं सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में सक्रिय रहे हैं। यानी कि देश के जितने भी अलग-अलग भाग हैं, उन अलग-अलग भागों में सांस्कृतिक और सामाजिक कार्यक्रम जितने भी होते थे उनमें वे भागी, भाग लेते थे, यानी कि सक्रिय रहे, उनमें आना जाना रहता था, जिससे समाज के लोगों से उनका जुड़ाव बना रहे और संस्कृति से उनका जुड़ाव बना रहे, यह उन्होंने अपने जीवन में किया था। उन्होंने जमशेदपुर में अध्ययन मंडलियों का संचालन किया और रंगकर्म तथा साहित्य पर कई राष्ट्रीय संस्थानों एवं विश्वविद्यालयों में अतिथि व्याख्याता के रूप में भागीदारी की। अतिथि व्याख्याता जिसे बोलते हैं गेस्ट फैकल्टी बोलते हैं, उसमें उन्होंने भागीदारी की, यानी कि ऐसी संस्थाओं में उन्होंने कुछ समय के लिए पढ़ाया जिनको थोड़े समय के लिए रखा जाता है, उन्होंने कुछ समय के लिए उन विश्वविद्यालयों में अध्ययन भी, अध्यापन भी किया, अध्यापन कार्य भी किया। ठीक है, आगे चलते हैं। पाठ्य पुस्तक में ली गई कविता पतंग आलोक धन्वा के एकमात्र संग्रह का हिस्सा है। उनका एक ही संग्रह प्रकाशित हुआ था और उसी संग्रह में उनकी कई कविताएं लिखी गई थी, थोड़ी लिखी गई थी लेकिन बहुत विलक्षण क्षमता प्रतिभा को यो प्रदर्शित करने वाली कविताएं थी। उनमें से पतंग नाम की जो कविता है वह भी बहुत ही विलक्षण प्रतिभा को प्रदर्शित करती है। किस प्रकार उन्होंने एक बाल सुलभ मनोहारी चित्रण प्रस्तुत किया है, ठीक है, बच्चों के मन को किस प्रकार से उन्होंने व्यक्त किया है, उनकी उनकी जो अटखेलियां हैं, उनके जो क्रियाकलाप हैं, उनको किस प्रकार से, और साथ में प्रकृति के पल पल परिवर्तित परिवेश को भी उन्होंने यहाँ प्रदर्शित किया है।
यह एक लंबी कविता है जिसके तीसरे भाग को पाठ्य पुस्तक में शामिल किया गया है। देखिए बहुत बड़ी कविता है, उसमें से सिर्फ जो तीसरा भाग है उस मतलब एक कविता को तीन भागों में बांट दो और तीन भागों में बांटने के बाद जो थर्ड जो पार्ट आता है, तीसरा भाग आता है, वो हमारी कवि हमारे पाठ्यक्रम में सम्मिलित किया गया है। बहुत छोटा भाग है ये उनकी लंबी कविता का। पतंग के बहाने इस कविता में बाल सुलभ इच्छाओं एवं उमंगों का सुंदर चित्रण किया गया है। बाल क्रियाकलापों एवं प्रकृति में आए परिवर्तन को अभिव्यक्त करने के लिए, अभिव्यक्त यानी कि बताने के लिए, बताने के लिए सुंदर बिंबों का उपयोग किया गया है। पतंग बच्चों की उमंगों का रंग बिरंगा सपना है। उमंगों यानी कि उनके उनके मन के अंदर जितनी लहरें जागती है, ठीक है, जितनी चेतनाएं होती है उन्हें उमंग कहते हैं। छोटे बच्चों के अंदर बहुत सी उमंगें होती है, बहुत उनके मन के अंदर बहुत अलग-अलग विचार होते हैं। मतलब कोई पतंग उड़ाने के लिए जो उनके मन के भाव विचलित हो जाते हैं, बेचैन हो जाते हैं, उनके कदम रुकते नहीं है, वह उमंग है, ठीक है। आसमान में उड़ती हुई पतंग ऊंचाइयों की वे हदें हैं। बालपन बाल मन जिन्हें छूना चाहता है और उसके पार जाना चाहता है। बिल्कुल एक ऊंची पतंग को देखकर एक बच्चा अपने मन में क्या सोचेगा कि मैं उस पतंग पर बैठकर आसमान में विचरण करूं, ऐसे उसके भाव होते हैं। तो वो खुद तो नहीं जा सकता, लेकिन अपने अपनी उमंगों को, अपनी लहरों को उस आसमान के छोर तक जरूर पहुंचाना चाहता है वो, और वो समझ सकता है कि वो पतंग ही एक माध्यम है जिसके द्वारा वो अपने मन की उमंगों को आसमान तक पहुंचाने की कोशिश कर सकता है। आप लोग भी पतंग उड़ाते होंगे, ऐसा ही होता होगा थोड़ा बहुत, है ना, कि पतंग उड़ रही है तो ऐसा लगता है भाई मैं सबसे ऊपर मैं हूँ, हम नहीं हैं, लेकिन हम वहाँ अपने आप को प्रतिष्ठित कर देते हैं कि हमारी पतंग है तो हम ही हैं वहाँ पर, ठीक है। तो बच्चे ऐसे ही होते हैं, बहुत नटखट होते हैं, चंचल होते हैं, तो उनकी यहाँ मनोभाव यहाँ पर व्यक्त किए गए हैं कवि के द्वारा। आगे चलते हैं। कविता धीरे धीरे बिंबों की एक ऐसी नई दुनिया में ले जाती है जहाँ शरद ऋतु का चमकीला इशारा है। शरद ऋतु यानी कि जब सर्दी की ऋतु शुरू हो जाती है उसे शरद ऋतु कहते हैं। जहाँ तितलियों की रंगीन दुनिया है, दिशाओं के मृदंग बजते हैं, जहाँ छतों के खतरनाक कोने से गिरने का भय है, तो दूसरी ओर भय पर विजय पाते बच्चे हैं जो गिर गिर कर संभलते हैं और पृथ्वी का हर कोना खुद ब खुद उनके पास आ जाता है। वे हर बार नई नई पतंगों को सबसे ऊंचा उड़ाने का हौसला लिए फिर फिर भादो यानी कि अंधेरे के बाद की शरद यानी उजाले की प्रतीक्षा कर रहे हैं। क्या आप भी उनके साथ हैं? कवि कहना चाहता है कि किस प्रकार बच्चे पृथ्वी का एक एक कोना नापना चाहते हैं। उनके मन के अंदर जो हिलोरे चल रही है, जो उमंग चल रही है, उसको पतंग के माध्यम से वो प्रदर्शित करना चाहते हैं। और पतंग उड़ाते समय वह सारे डर को भूल जाते हैं, जितना उनके मन में जो भय था वो सारा भय निकल कर बाहर आ जाता है, क्योंकि उनका तो एक ही लक्ष्य है कि मेरी पतंग आसमान में छाई हुई होनी चाहिए, ठीक है, यही उनका लक्ष्य होता है। तो इसी बीच में जब वे अगर नई नई पतंग सबसे ऊंचा उड़ाने का हौसला लिए, फिर फिर भादो। अब भादो का मतलब यहाँ पर अंधेरे से दिया गया है कि जैसे ही अंधकार समाप्त हो जाएगा, यानी कि शरद ऋतु आ जाएगी, उजाला हो जाएगा और हम फिर अपनी पतंग लेकर अपने मन की उमंगों को ऊपर उड़ाने की कोशिश करेंगे। ये उन बच्चों के भाव होते थे जब वे पतंग उड़ाते थे। अब चलती है हमारी पतंग नामक जो कविता है वो शुरू करते हैं हम कि क्या है पतंग में। सबसे पहले हम ये पूरी कविता पढ़ेंगे और पढ़ने का तरीका देखेंगे कि किस प्रकार कविता का वाचन किया जाता है, ठीक है। सबसे तेज बौछारें गई, भादो गया सवेरा हुआ, खरगोश की आंखों जैसा लाल सवेरा, शरद आया पुलों को पार करते हुए, अपनी नई चमकीली साइकिल तेज चलाते हुए, घंटी बजाते हुए जोर जोर से, चमकीले इशारों से बुलाते हुए, पतंग उड़ाने वाले बच्चों के झुंड को चमकीले इशारों से बुलाते हुए और आकाश को इतना मुलायम बनाते हुए कि पतंग ऊपर उड़ सके। देखिए कितने अच्छे भाव यहाँ पर व्यक्त किए हैं कवि आलोक धन्वा जी ने। पतंग के माध्यम से वो बहुत कुछ बताना चाहते हैं, पतंग और बच्चों के दोनों के माध्यम से बताना चाहते हैं, बाल सुलभ इच्छाओं और उमंगों को व्यक्त करना चाहते हैं। शरद ऋतु के आगमन के साथ उन्होंने ये बताया है कि शरद ऋतु का आगमन हुआ है, इसका मतलब कि जो भाद्रपद का जो काला महीना था, यानी कि जो आ, बारिश के वर्षा ऋतु का जो महीना होता है, वो व्यक्ति मनुष्यों को एक कमरे के अंदर बंद करके रख देता है कि बाहर उनका इतना वातावरण या इतना क्रियाकलाप नहीं हो पाता है। जैसे ही शरद ऋतु आती है, यानी कि वर्षा ऋतु का समापन हो जाता है और मनुष्य बाहर, यानी कि मनुष्य क्या सभी छोटे बड़े सभी बाहर आकर अपनी क्रियाकलाप में व्यस्त हो जाते हैं। तो वही शरद ऋतु जैसे उजाले के समान आई है और भाद्रपद का जो महीना है वह अंधेरे के समान समाप्त हुआ है और जो बच्चे थे उनके मन की नई नई इच्छाएं जागृत हुई है पतंग के माध्यम से यहाँ पर कवि ने बताया है। सबसे तेज बौछारें गई, भादो गया सवेरा हुआ, कि सबसे तेज बौछारें जो भादवे के महीने में होती है वो अब पूरी जा चुकी है, यानी कि वर्षा ऋतु का समापन हो चुका है। भादो गया सवेरा हुआ कि भाद्रपद का जो अंधकारमय जो महीना था वो पूरा समाप्त हो गया है और अब सवेरा हुआ है, यानी कि शरद ऋतु आ गई है। खरगोश की आंखों जैसा लाल सवेरा। अब जो सवेरा होता है ठीक है, यानी कि बारिश के मौसम के बाद में जब थोड़ी थोड़ी सी हल्की हल्की भीनी भीनी सर्दी आती है और उस भीनी भीनी सर्दी में जब हम सुबह उठकर देखते हैं, आप कभी देखिएगा, ये आप खुद भी ट्राई कीजिए कि जब हम सुबह उठते हैं तो वो जो सूरज है वो बिल्कुल ऐसा लाल और अच्छा दिखाई देने वाला होता है, खरगोश की आंखों जैसा लाल दिखता है। हाँ, क्यों? क्योंकि वातावरण वातावरण बिल्कुल साफ हो जाता है, एकदम स्वच्छ हो जाता है, किसी प्रकार के कोई बादल नहीं होते हैं जिससे सूरज छिपा छिपा सा दिखाई दे, एकदम साफ स्वच्छ चमकीला सीधी किरणें धरती पर गिराता हुआ सूरज हमें दिखाई देता है। तो वह यहाँ पर कवि ने बताया है कि सूरज को कैसा बताया है, खरगोश की आंखों जैसा लाल चमकीला सूरज बताया है। शरद आया पुलों को पार करते हुए, शरद यानी कि शरद ऋतु बताया है यहाँ पर, शरद ऋतु से मतलब है शरद ऋतु है पुलों को पार करते हुए। पुलों को पार करते हुए से यहाँ क्या भाव व्यक्त हो रहा है, यानी कि जो बहुत समय से शरद ऋतु नहीं आई थी, यानी कि बहुत भाद्रवे के महीने में बहुत सारी जो नदियां हैं वो बहती है, पुलों को पार करते हुए, यानी कई पुलों को पार करते हुए नदियां व्यक्त बह जाती है और उनको पार करते हुए शरद ऋतु आई है, यानी कि उनके बाद वे अब पुल अब थोड़े नीचे हो गए हैं, यानी कि उनका जो पानी है वो पानी का स्तर है, जो जल स्तर है वो नीचे बैठ गया है। और अब जो शरद ऋतु आई है वह एक एक स्टेप यानी कि एक एक कड़ी को पार करते हुए आई है यहाँ पर हमारे इस माहौल के अंदर। अपनी नई चमकीली साइकिल तेज चलाते हुए, जो शरद ऋतु है ऐसा लग रहा है कि जो बहुत सारी जो रास्ते हैं उन रास्तों पर शरद ऋतु अपनी नई चमकीली साइकिल यानी कि साइकिल को लेकर जैसे बहुत तेज गति से चलाते हुए और बहुत सारे पुल मतलब बहुत सारे रास्ते मिलते हैं, उन रास्तों को तय करते हुए शरद ऋतु यहाँ तक आई है। घंटी बजाते हुए जोर जोर से, और हमें यह है संकेत देती है घंटी बजाते हुए, यानी कि कुछ ऐसे प्रकृति के परिवर्तन हो जाते हैं, प्रकृति में ऐसा परिवर्तन हो जाता है कि ऐसा लगता है कि शरद ऋतु घंटी बजाकर हमें संकेत दे रही है कि मैं आ गई हूँ, यानी कि शरद ऋतु का यहाँ पर आगमन हो गया है। यह उनका ये प्रकृति के परिवर्तन के साथ में ये सारी बातें कही गई है। पुलों को पार करना, घंटी बजाना, तो शरद ऋतु न तो पुल को पार करती है और न घंटी बजाती है, लेकिन प्रकृति का परिवर्तन ऐसा होता है, प्रकृति का रूप परिवर्तन इस प्रकार होता है कि हमें लगता है कि शरद ऋतु हमें संकेत देकर आगमन कर रही है, हमें बता रही है कि मैं यहाँ आ गई हूँ। चमकीले इशारों से बुलाते हुए, और जो सूरज की किरणें चमकीली होती है उन चमकीले इशारों से एकदम हमें आभास हो जाता है और थोड़ी-थोड़ी हमें जो सूर्य की जो रोशनी है वो अच्छी लगती है, रोशनी के उसकी जो गर्माहट आती है, किरणों की जो गर्माहट आती है वो अच्छी लगने लग जाती है, क्योंकि थोड़ी-थोड़ी भीनी-भीनी सर्दी शुरू हो जाती है। तो चमकीली चमकीले इशारों से बुलाती हूँ। तो उसके चमकीले इशारों से हमें वो बुलाती हुई हमें इशारा देती है। पतंग उड़ाने वाले बच्चों के झुंड को चमकीले इशारों से बुलाते हुए और आकाश को इतना मुलायम बनाते हुए कि पतंग ऊपर उड़ सके। अब शरद ऋतु चमकीले, अपनी चमकीली किरणों के माध्यम से छोटे छोटे बच्चों को इशारा दे रही है कि अब तुम्हारे पतंग उड़ाने का समय आ गया है। उनको इशारा करती है बच्चों के झुंड को, और बच्चे कहाँ मानने वाले भाई, बच्चे तो जाएँगे, वो तो पतंग उड़ाएँगे ही, ठीक है। चमकीले इशारों से बुलाते हुए और आकाश को और उस आसमान को जो बादलों से घिरा हुआ कठोर नजर आता आ रहा था, और ऐसा लगता था कि इस बारिश के मौसम में या इस बादलों भरे बादल आकाश में कहाँ पतंग उड़ने वाली है, कहाँ उड़ेगी पतंग, किस प्रकार उड़ेगी। और अचानक से जैसे शरद का आगमन हो जाता है और पतंग जब हम उड़ाते हैं तो ऐसा लगता है जो आसमान है वो पूरा मुलायम सा हो गया है, और मुलायम होने के साथ हमारे जो हमारे मन की लहरें हैं वो आसानी से ऊपर आसमान में उड़ सकती है। तो यह इस काव्यांश में आ, कवि का कहने का तात्पर्य आप समझ गए होंगे कि कवि क्या कहना चाहता है। बाल सुलभ उमंगों को और प्रकृति के परिवर्तन के रूप में यहाँ उन्होंने व्यक्त किया है। आगे चलते हैं हम, अब उनका दूसरा पद्यांश है ये, दुनिया की सबसे हल्की और रंगीन चीज उड़ सके, दुनिया का सबसे पतला कागज उड़ सके, बांस की सबसे पतली कमानी उड़ सके, कि शुरू हो सके सीटियों, किलकारियों और तितलियों की इतनी नाजुक दुनिया। जन्म से ही वे अपने साथ लाते हैं कपास, पृथ्वी घूमती हुई आती है उनके बेचैन पैरों के पास, जब वे दौड़ते हैं बेसुध। बेसुध मतलब कि बिना ध्यान दिए, बिना ध्यान दिए, ठीक है। अब यहाँ कवि क्या कहना चाहते हैं कि दुनिया की, अब उस पतंग के बारे में बताना चाहते हैं कि जिस पतंग को बच्चे उड़ा रहे हैं उस पतंग को बताना चाहते हैं, उसके बारे में बताना चाहते हैं कि पतंग की क्या विशेषता है कि दुनिया का सबसे, दुनिया की सबसे हल्की, यानी कि दुनिया की वह सबसे हल्की चीज़ है, कैसे आसमान में उड़ रही है ये देखिए। कोई चीज़ आसमान में उड़ सकती है क्या ऐसे ही? हमारा ग्रेविटी पावर ही इतना है कि सारी चीज़ों को खींच लेता है, लेकिन वो इतनी हल्की है, इतनी नाजुक है, इतनी पतले कागज़ से बनी हुई है कि उसको एक धागे के सहारे से हम आसमान के ऊंचे सिरे तक ले जा सकते हैं और वो चली भी जाती है, कुछ हवा के झोंकों से लहरी लहरती हुई वो चली जाती है। तो आप सोचिए वो कितनी पतली, कितनी छोटी चीज़ है कि दुनिया की सबसे हल्की और रंगीन चीज़ उड़ सके, सबसे हल्की और रंगीन। आ, हमने देखा है ना, आप लोगों ने भी देखा होगा, आसमान में जब पतंग का मौसम आता है, मकर संक्रांति आती है या अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग त्योहारों के समय और अलग-अलग महीनों में पतंग उड़ाई जाती है, लेकिन जो अधिकांश पतंग का जो महोत्सव मनाया जाता है वो मकर संक्रांति के आसपास मनाया जाता है। तो दुनिया की सबसे हल्की और रंगीन चीज उस समय आसमान में छाई हुई रहती है और जो आसमान है वो जी नीले की जगह हमें पूरा रंगीन लगना, लगने लग जाता है। अलग-अलग तरह की अलग-अलग आकार की पतंगें हमें दिखाई देती है। तो इसमें यही बताया है, दुनिया का सबसे पतला कागज, आपने कागज देखा होगा, कागज की मोटाई देखी होगी, लेकिन जो कागज पतंग में उपयोग किया जाता है उतना पतला कागज मुझे नहीं लगता कहीं और हमें मिलेगा। तो इतना पतला कागज बनाया जाता है कि वह आसमान में उड़ सके। दुनिया का सबसे पतला कागज उड़ सके। बांस की सबसे पतली कमानी, अब बांस तो कितना मोटा होता है लेकिन उसकी कमानी को छील छील कर इतना पतला किया जा सकता है जिससे उस पतले कागज के ऊपर उसको लपेट कर और उसको आकार देकर और आसमान में उड़ा सके। कम से कम उतना पतला किया जाता है कि शुरू हो सके सीटियों, किलकारियों और तितलियों की इतनी नाजुक दुनिया कि इसलिए कि जैसे ही दुनिया का हल्का, सबसे हल्का कागज, पतली कमानी और पतली चीज, ठीक है, आसमान में रंगीन चीज जब उड़ती है तो उड़ते ही चारों तरफ किलकारियां, सीटियां और तितलियों की जो गड़गड़ाहट है वो सारी शुरू हो जाती है और मौज मस्ती बच्चों की भरपूर शुरू हो जाती है। यहाँ कवि बच्चों की भावनाओं को व्यक्त करना चाहते हैं कि जैसे ही पतंग उड़ती है उनकी सीटियां, किलकारियां शुरू हो जाती है, ठीक है, और किस तरह से शुरू होती है ये आपसे बेहतर कोई नहीं जानता है। जन्म से ही वे अपने साथ लाते हैं। अब जन्म से कौन लाते हैं अपने साथ? कपास। कौन लाते हैं? कपास का मतलब ये नहीं हुआ कि आप, कपास का मतलब होता है रुई, ठीक है, कॉटन, तो रुई नहीं लेकर आते हैं वे। कवि के कहने का मतलब यह है कि जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं वो जन्म से ही अपने साथ कोमलता लेकर आते हैं, ठीक है। वही कोमलता पृथ्वी जो घूमती हुई पृथ्वी है उस कोमलता से इतना प्रेम करने बैठ जाती है कि वो अपने आप ही घूमती हुई पृथ्वी उनके बेचैन पैरों के नीचे आना ज़्यादा पसंद करती है, क्योंकि वे तो बेखौफ, बेनिडर, मतलब निडर, बे किसी प्रकार का उनको डर नहीं है, बिना भय के, ठीक है, वे पतंग उड़ाने लग जाते हैं। जन्म से ही वे अपने साथ लाते कपास, यानी कि जन्म से ही वे अपने साथ कोमलता लाते हैं। पृथ्वी घूमती हुई आती है उनके बेचैन पैरों के पास, और जो पृथ्वी है जो घूम रही है वह ऐसा लगता है जैसे घूमती हुई उनके बेचैन पैर जो थम नहीं रहे हैं उन पैरों के बीच में आती हुई प्रतीत होती है। जब वे दौड़ते हैं बेसुध, बेसुध का मतलब क्या बताया यहाँ पर, बिना ध्यान से, बिना ध्यान से, ठीक है। आगे चलते हैं हम। जन्म से ही वे अपने साथ लाते हैं कपास, पृथ्वी घूमती हुई आती है उनके बेचैन पैरों के पास। हो गया ये हमारा कि जन्म से ही वे अपने साथ कोमलता लेकर आते हैं और जो पृथ्वी घूमती ही हुई है और उनके पैर जो बेचैन बेचैन हो रहे हैं, पृथ्वी पर टिक ही नहीं रहे हैं, उन पैरों के नीचे जब पृथ्वी आती है तो वो खुद को भाग्यशाली समझती है।
जब वे दौड़ते हैं बेसुध, यानी कि ध्यान दिए बिना जब वे दौड़ जाते हैं तो पृथ्वी ही ऐसा लगता है कि वे जब वे दौड़ रहे हैं तो नीचे कुछ नहीं है, तो धरती जो है हमारी वो उनको सहारा देने के लिए वहां पर हाजिर हो जाती है। छतों को भी नरम बनाते हुए, छतों को भी नरम बनाते हुए, इससे क्या तात्पर्य है? यानी कि वे इतने बेखौफ हो जाते हैं पतंग उड़ाते समय कि जो कठोर छत जो उन्हें पहले पतंग उड़ाने के पहले जो उन्हें कठोर लग रही थी, भय वाली लग रही थी, कहीं गिर न जाए, वो भी आज नरम हो गई है, वो बिल्कुल नरम हो गई है, कहीं पर उन्हें किसी प्रकार की चोट नहीं लग रही है। दिशाओं को मृदंग की तरह बजाते हुए, ठीक है, और चारों दिशाओं में अपना शोर शराबा करते हुए जब वे पैंग भरते हुए चले आते हैं, कि जब वे अपने कदम आगे बढ़ाते हुए चले आते हैं, यानी कि चारों दिशाओं में हुड़दंग मचाते हुए, डाल की तरह लचीले वेग से अक्सर, डाल की तरह मतलब डाल कैसे झूमती रहती है, उसी प्रकार उसी वेग से वे हमेशा आगे बढ़ते हुए छतों के खतरनाक किनारों तक, और जिस किनारे का हम उन लोगों को पहले डर लगता था कि किनारे पर जा रहे कहीं गिर ना जाए, लेकिन पतंग उड़ाते समय कहाँ ध्यान रहता है इतना, और छतों के जो खतरनाक किनारे हैं वहां पर भी वे चले जाते हैं और उस समय गिरने से बचाना है उन्हें, सिर्फ उनके ही रोमांचित शरीर का संगीत पतंगों की कौन बचाता है उनको? जो अब क्या होता है कि छतों के खतरनाक किनारों तक तो वे चले जाते हैं, लेकिन उनको बचाना बचाता कौन है? क्योंकि वो तो डर, उनको तो पता ही नहीं है किसी तरह से, वो तो पतंग उड़ाने में बिल्कुल व्यस्त हो चुके हैं और इसी व्यस्तता के कारण उनके शरीर में एक रोमांच भरा हुआ है पतंग को ऊपर उड़ाने का, वही रोमांच उनको बचा लेता है कि तुम गिरोगे नहीं, उनको आत्मविश्वास पैदा करता है, उनके अंदर थोड़ा सा एक आ, समझदारी का भाव पैदा करता है कि हमें पतंग उड़ाते समय, क्योंकि रोमांच उनके अंदर बहुत सारा रोमांचित भाव भरा हुआ है और रोमांचित भाव भरने के कारण उन्हें यह समझ नहीं आ रहा है कि हम क्या करें, तो वो अपने आप ही संभल जाते हैं और ठीक हो जाते हैं। सिर्फ उनके रोमांचित शरीर का संगीत, जो उनके रोमांचित शरीर का जो अंदर का संगीत है, वही उन्हें संकेत देता है कि अब तुम्हें यहाँ से हटना है, ये खतरे का निशान है। पतंगों की धड़कती ऊंचाइयां उन्हें थाम लेती है, महज एक धागे के सहारे। पतंगों के साथ साथ वे भी उड़ रहे हैं अपने रंध्रों के सहारे, यानी कि पतंगों की धड़कती ऊंचाइयां जब वे ऊपर जाती है तो वे ऊंचाइयां उन्हें थाम लेती है, उन्हें एक तरफ कर लेती है। महज एक धागे के सहारे, एक धागे के सहारे वो अपने आप को संभाले हुए है। पतंग ऊपर है लेकिन जिस धागे के सहारे पतंग है उसका पतंग का जो दूसरा छोर है वो उन्होंने पकड़ रखा है, उस धागे के सहारे वे उस छतों से भी गिरने से बच जाते हैं और अपने आप को संभाल लेते हैं और चारों तरफ हुड़दंग मचा हुआ है। देखो बहुत मज़ा आ रहा है कविता को पढ़ते हुए, हमें खुद को भी, मुझे खुद को भी लग रहा है कि मैं उसी माहौल में चली गई हूँ, आप सबको भी लग रहा होगा, ठीक है। तो आगे चलते हैं। पतंगों के साथ साथ वे भी उड़ रहे हैं अपने रंध्रों के सहारे, यानी कि पतंग के साथ साथ अपने मन के भावों में वो भी उड़ रहे हैं। उन्हें भी ऐसा लग रहा है कि हम भी यहाँ पर अब पतंग के साथ हम भी आसमान की सैर कर रहे हैं। आगे चलते हैं। अगर वे कभी गिरते हैं छतों के खतरनाक किनारों से और बच जाते हैं, मान लीजिए कभी कोई बच्चा गिर गया, किनारे से कोई गिर गया, ठीक है, और वो बच गया, उसके बाद तो उसके कॉन्फिडेंस की भाई बात ही निराली हो गई। कैसे? क्योंकि उसको तो आत्मविश्वास हो गया कि मैं यहाँ से गिर के बच गया, मतलब अब मैं बच जाऊंगा, मुझे कुछ नहीं हुआ, यानी कि मुझे अभी पतंग और उड़ानी है, एक मौका मुझे और मिल गया है। और भी निडर होकर सुनहले सूरज के सामने आते हैं। निडर यानी कि बिना डर के, बिना डर के, बिना डर के सुनहरे यानी कि जो चमकीला सूरज है, उस चमकीले सूरज के सामने आकर आत्मविश्वास से खड़े हो जाते हैं कि अब तो मैं, मेरा कुछ नहीं होने वाला है। पृथ्वी और भी तेज घूमती हुई आती है उनके बेचैन पैरों के पास, और तब उनका जोश और बढ़ जाता है, उनके शरीर में रोमांच और बढ़ जाता है और वे अपनी उमंगों के साथ फिर से उड़ने लग जाते हैं और घूमते फिरते पृथ्वी पर कदम तक नहीं रखने जैसे रहते हैं, ऐसे ही इधर उधर दौड़ते रहते हैं और उनके बेचैन पैरों के नीचे फिर पृथ्वी घूमती हुई आती है उन्हें संभालने के लिए। तो यहाँ हमने ये जो कविता पढ़ी है aalok_dhanva जी की, ये बहुत बाल सुलभ कविता है, प्रकृति के बारे में बताया है, बालक के मन के बारे में बताया है। पतंग के माध्यम से कवि ने बालक की बहुत अच्छी उमंगों को यानी कि उनके अंदर के रोमांच को व्यक्त किया है कि किस प्रकार एक पतंग के माध्यम से बच्चा अपने मन के भावों को ऊंचा उड़ाना चाहता है, आसमान में उड़ाना चाहता है, यही उन्होंने कहा है। तो ये जो आज हमारा जो लेक्चर था aalok_dhanva जी का, अ, पाठ पतंग, उसका जो फर्स्ट लेक्चर है उसके साथ ही हमारे ये लेसन समाप्त हुआ है। तो आगे हम इसके प्रश्न उत्तर लेकर फिर से हाजिर होते हैं, तो तब तक के लिए थैंक यू।